हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। और आप लोग के लिए जो पंचायत सचिव और LDC का अभी document verification होने वाला है, तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाएं इसके बारे में अभी हम लोग टोटल डिटेल्स में जानने वाले हैं। कितना जेरोक्स ले जाना चाहिए और कैसे फॉर्म भरना है, जो कि हम लोग वहाँ फॉर्म देते हैं जहाँ ये वेरिफिकेशन हो रहा है वहाँ ऑफिस में देना होता है, तो उसका पंचायत सचिव LDC का फॉर्म फिलअप कैसे करें, कहाँ साइन करना है, कहाँ जिला भरे, कैसे जिला भरे, तो विदाउट स्किप किए हुए वीडियो को फुल देखे, पूरा देखे। चलिए, तो इसमें यही है कि document verification के लिए क्या-क्या ले जाना चाहिए और फॉर्म कैसे भरे, ठीक है। तो देखिए यहाँ क्या है, क्या-क्या हम लोग को ले जाना चाहिए। तो पहला है आप लोग को मैट्रिक का मार्कशीट, एडमिट कार्ड और मूल प्रमाण पत्र, ये तीनों आपको मैट्रिक के ले जाने हैं। वैसे ही इंटरमीडिएट के ये तीन जो है डॉक्यूमेंट, जैसे इंटरमीडिएट का ट्वेल्थ क्लास का मार्कशीट, एडमिट कार्ड और मूल प्रमाण, प्रमाण पत्र ले जाना है, ठीक है। अगर आप ये एडमिट कार्ड नहीं भी देना चाहते हैं तो ये कंपलसरी नहीं है, लेकिन आप ले जाइएगा, ठीक है, पता नहीं कब क्या हो जाए, है ना। अब देखिए आपका जो सेवन पेपर है, ये तो आपका सिक्स पेपर हो गया, मैट्रिक और टेंथ मिलाकर, यानी कि मैट्रिक और ट्वेल्थ मिलाकर आपके कितने हो गए, सिक्स पेपर हो गए, यानी कि सिक्स आपको यहाँ ले जाने हैं, ठीक है। अब देखिए सातवां जो पेपर है आपका पीएस और LDC का जो एग्जाम हुआ था, तो एडमिट कार्ड वन था, उसका जेरोक्स ले लीजिएगा, है ना। और ये एडमिट कार्ड जो दू-, दूसरा था, जो स्किल टेस्ट वाला था, उसका भी एक जेरोक्स ले लीजिएगा, ठीक है। तो आपके पास अब कितने पेपर हो गए, आठ पेपर हो गए। याद रखिएगा ध्यान से, ठीक है, अच्छे से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट है कास्ट सर्टिफिकेट और आवासीय मूल प्रमाण पत्र, ये दोनों ले जाने हैं, ठीक है। ये दोनों सबसे पहले तो ओरिजिनल ही देखेगा, तो ओरिजिनल आपको ले जाने हैं, फिर वहाँ क्या कैसे जेरोक्स ले जाना है वो भी देखेंगे हम लोग, ठीक है। तो यहाँ देखिए जो, अ, कास्ट सर्टिफिकेट और आवासीय सर्टिफिकेट है, ये दोनों ले जाने हैं। और जिसका जैसे कि जाति होने के बाद भी यूआर में उनका रिजल्ट आया है तो उन्हें भी अपना कास्ट सर्टिफिकेट देना है, ठीक ना। और ग्यारहवां पेपर हो गया आधार कार्ड, और बारहवां जो है पैन कार्ड। ये क्यों जरूरत होता है, ये आइडेंटिटी के लिए होता है, ठीक है। आइडेंटिटी के लिए आप कुछ भी ले जा सकते हैं, है ना। तो ये दोनों एक्चुअली यही दोनों चलता है। आप चार पासपोर्ट साइज, तेरहवां जो पेपर है, चार पासपोर्ट साइज पेपर फोटो ले जाएंगे, यहाँ दो ही जरूरत है लेकिन आप चार ले जाएंगे, ठीक है। तो आपके यहाँ कितने पेपर हो गए, टोटल मिलाकर थर्टीन पेपर हो गए, है ना। तो ये आपका थर्टीन। और यहाँ सबसे बड़ी अभी जो है नोट करने वाली बातें हैं, लेकिन टेंशन लेने, लेने वाली बातें नहीं है। क्या भाई कि अगर कहीं भी यहाँ आपको कहीं भी दिक्कत लग रहे हैं, ठीक है, बस उसका आप कहीं भी आपको थोड़ा-थोड़ा गलती फील हो रहा है कि नहीं नहीं यहाँ ये नहीं होना चाहिए था, जैसे कि आधार कार्ड में किसी का पिताजी का नाम में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, आर कहीं नहीं हुआ है, तो आप एफिडेविट करा लेंगे। अपना नाम में कहीं हो गया है तो वो थोड़ा सा एफिडेविट करा लेंगे, वो आपके लिए बेस्ट होगा। तो एफिडेविट कराना भूलेंगे नहीं। और दूसरा जो नोट्स है दूसरा जो आपका नोट्स है कि ये टोटल का, ठीक है, ये टोटल का दो सेट आप जेरोक्स करा लेंगे, टोटल का दो सेट यानी कि तेरह पेपर का जो तेरह पेपर मूल प्रमाण पत्र है यहाँ जो ओरिजिनल है, आपके दो सेट जेरोक्स कराने हैं। कितने सेट? दो सेट आपको जेरोक्स कराने हैं, है ना, ताकि आपको वहाँ कोई भी परेशानी ना हो, ठीक है। दो सेट आपको जेरोक्स कराने हैं, है ना। चलिए अब हम लोग फॉर्म कैसे भरना है ये तो आप लोग को मालूम चल ही गया होगा कि कैसे कौन सा डॉक्यूमेंट्स कौन कौन सा ले जाना है, और कोई भी परेशान ना होंगे क्योंकि अगर जिनके पास ये वाला देखिए बहुत सारा प्रॉब्लम आ रहा है कि ये जो पीएस का एग्ज़ाम हुआ था फर्स्ट एडमिट कार्ड और सेकंड जो स्किल टेस्ट वाला एडमिट कार्ड था, ये दोनों जेरोक्स है, ठीक है ना। तो टेंशन ना लेंगे, अगर दोनों जेरोक्स है तो जेएसएससी के ऑफिस में मिलना पड़ेगा। अगर कोई एक ओरिजिनल है एक जेरोक्स है तो आपका काम चल जाएगा, वहाँ document verification में आपको आगे की ओर वहाँ नियुक्ति मिल जाएगी, कोई परेशानी नहीं होगी, ठीक है। अगर दोनों जेरोक्स है, ठीक है, दोनों जेरोक्स है तो आपको जेएसएससी ऑफिस से मिलने होंगे, सच्ची प्रतिलिपि बनवाने होंगे, वहाँ मुहर लगवाने होंगे और साइन करवाने होंगे, ठीक है। और आपका एक ओरिजिनल है और आपका एक जेरोक्स है तो काम चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग फॉर्म कैसे भरना है ये चीज़ अभी हम लोग जान लेते हैं, है ना। तो फॉर्म देखिए कैसे कैसे फिलअप करना है। तो सबसे पहले तो आपको पंचायत सचिव के पद हेतु अनुवांशिक अभ्यर्थियों का शैक्षणिक प्रमाण पत्रों के सत्यापन हेतु जान जांच जो है, यहाँ सबसे पहले आपका एक आपका एक सुंदर सा फोटो लगेगा, ठीक है। यहाँ देखिए परीक्षा का जो रोल नंबर है वो लगेगा, जैसे इक्कीस इक्यावन अठहत्तर कुछ भी समथिंग समथिंग जितना है रोल नंबर उतना लगेगा। और पद का नाम जो है आप पंचायत सचिव या LDC पद पर जो भी है, जैसे कि खाद्य आपूर्ति विभाग, समाहरणालय, COLLECTRIATE, ठीक है, कोई भी बहुत सारे हैं, चार पांच पोस्ट है, तो वो आप पोस्ट यहाँ दे सकते हैं। जिला का नाम एकदम सावधान रहिएगा, जिला का नाम यहाँ वही देना है जो जिला में आपका नियुक्ति हुआ है, न कि ऐसा मत करिएगा कि जो जिला में आप भरे थे वो जिला दीजिएगा, नहीं, ऐसा नहीं करना है। जो जिला में आपका नियुक्ति दिया है उस जिला का यहाँ भरना है। जैसे यहाँ हम लिख दिए हैं कि जिस जिला में आपको नियुक्ति है उस जिला का यहाँ नाम देना है, आप इसको नहीं लिखना है, इसको नहीं लिखना है, ठीक है। आपको जिस जिला में नियुक्ति दिया है ये सिर्फ आपको लिखना है, ठीक है। और जैसे कि गृह प्रखंड है ना, गृह प्रखंड तो मेरा लेस्लीगंज है, है ना, तो यहाँ गृह प्रखंड आपको अपना गृह प्रखंड देना है कि आपका जो है प्रखंड कहाँ है। ऐसा इसलिए क्योंकि आपको ये सेम जिला में आपको दे सकता है, लेकिन सेम प्रखंड में या फिर ब्लॉक में नहीं दे सकता है, वो अगल बगल दे सकता है। That's the best for you, और वो सरकार के लिए भी अच्छा है और आप लोग के लिए भी अच्छा है, ठीक है। अभ्यर्थी का नाम यहाँ हिंदी में होगा, इंग्लिश में यहाँ नहीं लिखना है, ठीक है, यहाँ इंग्लिश में नहीं लिखना है, सिर्फ यहाँ हिंदी में लिखना है। देखिए अभ्यर्थी का नाम हिंदी में यहाँ है, अभ्यर्थी का नाम इन इंग्लिश, तो यहाँ मोहन हिंदी में, यहाँ इंग्लिश हो गया। पिता का नाम भाई सब जानते हैं, पिता का नाम सोहन।
और माता का नाम अनुराधा है, ठीक है। सपोज आपको माता का नाम लिख देना है। पति का नाम जिनको यदि लागू हो तब, अगर वो आधार कार्ड में लागू हो या फिर <clears throat> bank में, मतलब कहीं भी लागू हो तभी यहाँ पति का नाम देना है, ठीक है। जन्मतिथि आप तो भर ही लेंगे और यहाँ कैटेगरी भी भर ही लेंगे। पत्राचार का पूरा पता, यानी आपको पूरा डिटेल्स में यहाँ अपना पता लिखना है, ठीक है, और यहाँ अस्थायी पता लिख देना है। नेक्स्ट, शैक्षणिक योग्यता के बारे में मैं बता दूं कि शैक्षणिक योग्यता जैसे मैट्रिक का दसवां जो मैट्रिक होता है वो विद्यालय या फिर महाविद्यालय का संस्थान का नाम, जैसे R K two plus high school Daltonganj है यहाँ, है ना। और यही इंटरमीडिएट दोनों इस सेम ही स्कूल से किया गया था तो ये सेम ही स्कूल से, नहीं तो आप सेम मत भर दीजिएगा। अगर अलग-अलग विद्यालय से किए हैं तो अलग-अलग विद्यालय का नाम लिखेंगे। विषय में जो छः सब्जेक्ट होता है सारे आप सब्जेक्ट यहाँ लिखेंगे। और, अ, इंटरमीडिएट का तो सब्जेक्ट होता ही है, जो होता है सो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो। अगर मैथ रखे तो बायो नहीं, कंप्यूटर साइंस होता है, किसी किसी का हिंदी होता है और किसी किसी का <clears throat> कोई भी अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट ले लेता है। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ सबसे ज़्यादा भराता है। और बोर्ड का नाम जैक ही होता है, ठीक है, जो सीबीएसई से किए हैं सीबीएसई से, और जो आईसीएसई बोर्ड से किए हैं आईसीएसई बोर्ड कर सकते हैं। उत्तीर्णता वर्ष आप किस वर्ष पास किए हैं वो चीज़ भरना है, ठीक है। अगर ये टेंथ पास किया 2012 में तो 2014 में यहाँ वो ट्वेल्थ पास किया होगा। अठहत्तर परसेंट इसका प्रतिशत में मार्क्स आया है, छिहत्तर परसेंट आया है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ध्यान देने हैं। और जाति प्रमाण पत्र और स्थानीयता के लिए यहाँ दिखाया गया है कि अगर आपका जाति और स्थानीयता के लिए एसडीओ से बना है तो एसडीओ से, और जहाँ से भी आपका बना है उस जगह का यहाँ नाम लिखेंगे। और यहाँ देखिए निर्गम, निर्गम संख्या और तिथि है। निर्गम का मतलब होता है इशू, इशू डेट और संख्या लिखना है, इशू नंबर और इशू डेट लिखना है। और आप किस आरक्षण कोटि में आते हैं तो उस आरक्षण U R, O B C, S C, S T कुछ भी आते हैं आपको भर देने हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पेज में हम लोग को क्या भरना है, कितने जगह साइन करने हैं वो चीज़ अभी हम लोग जानते हैं। तो यहाँ देखिए ये है कि मैं घोषणा करता हूँ जात प्रमाण के लिए सभी जानकारियों मेरी समझ और सही पूर्ण साथ सत्य है, मतलब ऊपर वाला जितना सब सही हम लिखे हैं सारा सत्य है। और यहाँ देखिए हिंदी में सिग्नेचर ऊपर करना है, इंग्लिश में नीचे सिग्नेचर करना है, दिनांक जिस दिन आप फॉर्म भरेंगे उस दिन का देना है, और यहाँ आपके पदाधिकारी साइन करेंगे। और यही जो आपका है क्लास हुआ कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स ले जाना है और फॉर्म कैसे भरना है, ये वीडियो कंप्लीट हुआ। वीडियो कैसा लगा, इसी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए देखिए जॉब हो जाएगा भी तो उसके बाद भी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video. और ये कंप्लीट हुआ वीडियो पंचायत सचिव और LDC का document verification और फॉर्म कैसे भरें। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video.